Hello students, NEETFLIX की जो वीडियोस की सीरीज है उसका एक सेक्शन है बच्चे Postmortem, जिसमें बॉटनी को जो चैप्टर है बॉटनी के उनको डिस्कस मैं कर रहा हूं आपके साथ कि कौन से ईयर में कौन कौन से पोर्शन से एनसीईआरटी के किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो उसी सीरीज का अब जो नेक्स्ट वीडियो है उसके बारे में आज मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं। टॉपिक है हमारा Cell Structure and functions और दूसरा है cell cycle and cell division. इसे पूरे को हम cell Biology के नाम से जानते हैं, सेल यूनिट के अंदर है और इस सेल का पहले स्ट्रक्चर और फंक्शन, फिर उसके बाद Cell Division पढ़ा जाता है और उसी के अकॉर्डिंग हम इसका यहाँ एनालाइज भी कर रहे हैं। टोटल अगर देखें हम 2016 से लेकर 2021 तक बावन क्वेश्चन पूछे गए हैं, बावन, 52 क्वेश्चंस। तो आप देखो 16, 17, 18, 19, 20, 21, 6 साल बावन क्वेश्चन, 52 है। तो डिवाइड अगर आप 6 से करते भी हैं, बावन को अगर आप 6 से डिवाइड करते हैं तो सिंपल सी बात है कि आपके पास जो कंडीशन आके बैठती है भाई पर ईयर 7 से 8 क्वेश्चन है, सही है। तो ऑन एवरेज 6 7 8 क्वेश्चन आपको मिलने ही मिलने हैं, कहां से? cell Biology से, सेल यूनिट से। तो उसके अकॉर्डिंग अगर मैं एक 7 क्वेश्चन ऑन एवरेज मान के चलूं तो इंटू 4 करूं तो 7 इंटू 4 मेरे पास होते हैं 28 नंबर का पेपर है जो बहुत अच्छे तरीके से मुझे कवर भी करना है, है ना। तो उसी पे बात करते हैं कि अगर आप देखेंगे तो आप बताइए कि भाई cell Biology से एक तो सिंगल लाइन बेस्ड क्वेश्चन ज्यादा पूछे गए हैं हमसे, सिंगल लाइन को बेस्ड क्वेश्चन 5 आए हैं टोटल, करेक्टर बेस्ड 2 बार पूछा गया है, वहीं इंफॉर्मेशन या डिस्क्रिप्शन देकर हमसे क्वेश्चन 6 बार पूछा गया है, रीजन पर एक ही बार है लेकिन फंक्शन पे 9 बार है, क्योंकि सेल के अंदर बहुत सारी स्ट्रक्चर है उनके फंक्शन पूछे गए हैं बार बार, 9 बार लगभग क्वेश्चन है। ये डाटा मैंने मेरे खुद के एनालाइज से किया है, ये डाटा ऊपर नीचे हो सकता है लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूं कि बच्चे के लिए सही से सही जानकारी लेकर जाऊं। तो 9 बार क्वेश्चन ऐसा है जो फंक्शन बेस्ड हमसे पूछा गया है कि भाई कौन से स्ट्रक्चर का क्या फंक्शन है या कौन से स्ट्रक्चर क्यों बनती है। वहीं मैच द कॉलम की बात बात करें तो 8 बार cell Biology में मैच द कॉलम आया है, 6 साल 8 बार मैच द कॉलम. और वहीं स्टेटमेंट्स की बात करें तो 8 बार स्टेटमेंट्स भी पूछी गई हैं हमसे, है ना, करेक्ट और इनकरेक्ट स्टेटमेंट भी 8 बार पूछी गई है। वहीं अगर बात करते हैं फ्लो चार्ट की तो फ्लो चार्ट Cell Division वाले पोर्शन से बनता है, 3 बार आया है। इवेंट बेस्ड भी Cell Division वाले पोर्शन से बनते हैं क्योंकि सबसे ज्यादा इवेंट्स जो हैं वो Cell Division की फेजेस में पूछे जाते हैं कि भाई प्रोफेज का इवेंट क्या है, मेटाफेज का क्या है, जी वन में क्या होगा, एस में क्या होगा। तो 8 बार इवेंट बेस्ड भी आया है और 2 बार डाटा बेस्ड भी क्वेश्चन हमसे पूछा गया है कि भाई डीएनए के अमाउंट ये है, डीएनए के अमाउंट ये है, तो बताओ क्या होगा, है ना। तो आप सिंपल सी बात समझिए कि cell Biology जब तैयार करेंगे तो Cell Structure and Function वाला जो पोर्शन है उसमें तो डिस्क्रिप्शन, स्ट्रक्चर्स और उनके फंक्शंस को ज्यादा ध्यान में रखना है हमें। और जब हम बात करते हैं किसकी, Cell Division की, तो उसमें एक तो हमें याद करना है बच्चे किसको, इवेंट बेस्ड क्वेश्चन ज्यादा याद रखने हैं कि भाई कौन सा इवेंट कहाँ हो रहा है ये हमें पता होना चाहिए, मैच द कॉलम और मल्टीपल स्टेटमेंट्स या स्टेटमेंट्स करेक्ट इनकरेक्ट का जो पोर्शन है वो तो दोनों ही चैप्टर से, Cell Structure वाले से और Cell Division वाले से, दोनों से मिक्स बने।
तो इसी सीरीज में सीक्वेंस में आता हूं मैं। तो जब सेल हम शुरू करते हैं डिस्क्रिप्शन के साथ, तो आपको याद करना है कि भाई जो सेल चैप्टर है इसके फर्स्ट चैप्टर में जहां व्हाट इज सेल और सेल थ्योरी है, यहां से इन लाइनों से अभी तक कोई क्वेश्चन नहीं है NEET के अंदर 2016 से लेकर 2021 के बीच में। लेकिन जैसे हम आते हैं कहां पर, इसकी सेल थ्योरी पर, तो सेल थ्योरी पर 19 में क्वेश्चन पूछा गया है सेलुला ई सेलुला ओमनिस सेलुला ई सेलुला रुडोल्फ विर्चॉफ ने जो बताया था उस पर क्वेश्चन आ चुका है। इसका मतलब बाकी अभी दो साइंटिस्ट और हैं, श्लीडन और श्वान, उन पर NEET में क्वेश्चन नहीं आया तो उनको भी ध्यान रखेंगे। लेकिन ओवरव्यू ऑफ सेल से क्वेश्चन नहीं है हमारे पास। ओवरव्यू ऑफ सेल से क्वेश्चन 2016 से पहले है, 15 में है, 14 में है, 13 में है, लेकिन नहीं है 2016 के बाद। तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखिए कि NEET में ओवरव्यू से क्वेश्चन नहीं आया तो इसका मतलब NEET से ओवरव्यू से क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। सेल थ्योरी से पूछा जा चुका है। ये जो डायग्राम्स आपके पास हैं, छह क्वेश्चन डायग्राम दिख रहे हैं, इनसे अभी तक कोई क्वेश्चन नहीं है हमारे पास। नॉर्मल अगर हम NEET की बात करते हैं 16 से लेकर 21 तक। वहीं अगर हम बात करते हैं बच्चे प्रोकैरियोटिक सेल के, ये जो डाटा यहां पर दिए गए ना साइज वाले, ये डाटा इनसे क्वेश्चन पूछ लिया गया है। 2020 के अंदर प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म पीपीएलओ का साइज यहां पर पूछ लिया गया है और पीपीएलओ का साइज यहां दिया गया अबाउट 0.1 माइक्रोन एम लिखा हुआ है, है ना। तो ये आपसे पूछ लिया गया है, तो ये भी आपके लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है पोर्शन, तो इसको भी बहुत अच्छे से याद करिएगा। अगर बात करते हैं इन चीजों की, राइबोसोम्स की, फिलामेंट्स की, क्रोमेटोफोर्स की, इस पोर्शन से क्वेश्चन नहीं है, क्योंकि इस पोर्शन के सारे क्वेश्चन अगर आए भी होंगे तो हम इनको डिस्कस करते हैं कहां पर, मोनेरा के अंदर, तो मोनेरा के साथ आए होंगे, तो पूछे भी गए हैं, आए भी हैं एग्जाम के अंदर। तो ये पता होना चाहिए कि मोनेरा के जो कैरेक्टर्स हैं वो हमें मैक्सिमम कैरेक्टर्स cell biology के अंदर प्रोकैरियोटिक सेल के कैरेक्टर से याद करने हैं, क्योंकि मोनेरा किंगडम में सारे प्रोकैरियोट्स होते हैं। तो ये वाला पोर्शन आपको याद होना चाहिए क्योंकि ये डाइवर्सिटी को जोड़कर साथ में पूछा जाएगा। वहीं बात करते हैं सेल मेम्ब्रेन की, तो 2016 से 21 के बीच में मेम्ब्रेन पर क्वेश्चन नहीं है अभी तक, ना इसकी स्ट्रक्चर पर है, ना इसके ये डायग्राम पर है क्वेश्चन। इस वाले पोर्शन से सेल मेम्ब्रेन का जो फंक्शन है, जहां पैसिव एक्टिव ट्रांसपोर्ट है, ऑस्मोसिस है, है ना, इनके बारे में नहीं है, क्योंकि यहां पर एनसीईआरटी ने सिर्फ osmosis, facilitated diffusion, active transport के सिर्फ डेफिनेशन हमें पढ़ाई है और इनकी जो डिटेल है वो ट्रांसपोर्ट इन प्लांट के अंदर है, प्लांट फिजियोलॉजी के अंदर है ना, तो वहां पर आपको इसके क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। सेल वॉल से क्वेश्चन नहीं है अभी तक 2016 से 21 के बीच में। लेकिन जैसे ही आप एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम पे आते हो, ER, Golgi body, lysosome, vacuole, आप देखो क्वेश्चंस की भरमार मिलेगी आपको लगातार। मतलब ये हो गया है कि NEET में 16 से 21 के बीच में बार बार क्वेश्चन पूछा जा रहा है, कहां से, एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम से, ER, Golgi body, lysosome, vacuole से। 2019, 2018, 2019, 2020, 2021, 2020, मैच द कॉलम है ना, मैच द कॉलम के साथ यहां single line correct, single line correct, ये match the column, multiple statement based, हर तरह का क्वेश्चन एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम से आ रहा है। इसका मतलब आपको एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम को तो बहुत अच्छे से तैयार करके जाना है, ईआर, गोल्जी बॉडी, लाइसोसोम और वैक्यूल वाले पोर्शन को तो बहुत अच्छे से तैयार करना है। वहीं आगे बढ़ेंगे तो आप देखो गोल्जी बॉडी, लाइसोसोम और वैक्यूल से क्वेश्चन आगे भी आपको मिल रहे हैं। 2018, 2019, 2016, 2016, ये क्वेश्चन है वैक्यूल, लाइसोसोम, गोल्जी बॉडी। मतलब पिछले क्वेश्चन तो थे ही थे, ये जो इधर क्वेश्चन हमने पढ़े 1 2 3 4 5 6, इधर आओ, सात, आठ, नौ, दस, मतलब पिछले छह साल में endomembrane system, ER, Golgi body, lysosome और वैक्यूल से ही दस क्वेश्चन आ गए हैं। इसका मतलब सिंपल बात समझ लीजिए बच्चे आप कि आपको एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम से तो क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा, ऐसा चांस है हमारे पास, क्योंकि आप देखेंगे कि लगभग हर साल क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। वहीं अगर आप माइटोकॉन्ड्रिया की बात करते हैं तो 2017 में क्वेश्चन आया माइटोकॉन्ड्रिया से, 2019 में क्वेश्चन आया माइटोकॉन्ड्रिया से, 2016 में क्वेश्चन आया माइटोकॉन्ड्रिया से। इसका मतलब माइटोकॉन्ड्रिया से भी क्वेश्चन लगभग पूछा ही जा रहा है, है ना। तो माइटोकॉन्ड्रिया भी बहुत बढ़िया से तैयार करके जाना है एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम के साथ। लेकिन क्लोरोप्लास्ट में प्लास्टिड से क्वेश्चन नहीं है अभी तक, आप देखेंगे तो प्लास्टिड से क्वेश्चन नहीं मिलेगा, लेकिन राइबोसोम पर क्वेश्चन है, एक बार 2016 के अंदर आया था, है ना, राइबोसोम पर क्वेश्चन आया था। और ये क्वेश्चन जो है इसमें ओकाजाकी फ्रेगमेंट भी है, पॉलीपेप्टाइड भी है, पॉलीमर भी है, पॉलीसोम्स भी है, तो ये सारी बातें हमें राइबोसोम में पढ़ाई जाती हैं, राइबोसोम में पढ़ाई जाती है। तो ये वाला पोर्शन भी आपको याद करना है। लेकिन ये क्वेश्चन जो पूछा गया था कि भाई पॉलीसोम क्या होते हैं उनके बारे में पूछा गया था, ये हमें पढ़ने को मिलेगा एक सौ उनतीस नंबर पेज पे, लेकिन पढ़ाते राइबोसोम के साथ ही हैं पॉलीसोम्स को, जो कि जनरली प्रोकैरियोट्स में आपको मिलते हैं, यूकैरियोट्स में बन सकते हैं, बनते भी हैं लेकिन बहुत कम बनते हैं, ज्यादातर आपको ऑब्जर्व प्रोकैरियोट्स में होते हैं पॉलीसोम्स, है ना। वहीं साइटोस्केलेटन की बात आती है तो साइटोस्केलेटन पे भी क्वेश्चन 2016 में पूछा गया है इंट्रोडक्शन पर, लेकिन सीलिया और फ्लेजेला की जो स्ट्रक्चर है उस पर अभी तक कोई क्वेश्चन नहीं है, ना डायग्राम से है ना इसकी थ्योरी से है। और ये वाला पोर्शन जो होता है वो बच्चा कहता है सर इसकी स्ट्रक्चर समझ नहीं आई, इसकी स्ट्रक्चर हमें थोड़ा सा हम विजुलाइज नहीं कर पा रहे स्ट्रक्चर के बारे में, क्या होती है स्ट्रक्चर, है ना। तो टीचर क्लास में बड़ी कोशिश करता है बहुत अच्छे तरीके से ये दोनों टॉपिक बच्चे को समझाता भी है। लेकिन आपको मैं क्लियर कर दूं कि एनसीईआरटी ने यहां सिर्फ एक सुपरफिशियल डिस्क्रिप्शन दिया है सीलिया फ्लेजेला की फंक्शनिंग और उसके स्ट्रक्चर के बारे में, ज्यादा डिटेल नहीं है, इसलिए बच्चा इसको विजुलाइज भी नहीं कर पाता, तो उसको ये लगता रहता है कि यार ये पोर्शन हो नहीं रहा, ये पोर्शन हो नहीं रहा। लेकिन इस पोर्शन को करके जरूर जाना है इस बार, क्योंकि अभी तक क्वेश्चन नहीं है इससे, तो इस बार चांस है क्वेश्चन आने के। वहीं अगर हम सेंट्रोसोम और सेंट्रियोल की बात करते हैं तो इससे भी क्वेश्चन नहीं है। न्यूक्लियस की बात करें तो न्यूक्लियस पे क्वेश्चन आ गया है, 2020 में भी आया, 2018 में भी आया, 2019 में भी न्यूक्लियस पर क्वेश्चन है। तो इसका मतलब तीन बार न्यूक्लियस पे क्वेश्चन है, 19 में, 18 में, 20 में। लेकिन वहीं अगर हम बात करते हैं क्रोमोसोम्स की, तो क्रोमोसोम्स भी क्वेश्चन आ गया है, 19 में भी आ गया और 21 में भी आ गया। और 19 में क्वेश्चन ऐसा आया था कि भाई एक टॉपिक है आर्म रेशो, और इसमें क्या है कि लॉन्ग आर्म और शॉर्ट आर्म वाला कॉन्सेप्ट होता है आर्म रेशो बताने के लिए। तो एनसीईआरटी ने हमें चार क्रोमोसोम सेंट्रोमियर की पोजीशन के बेसिस पर बताए हैं कि metacentric, sub metacentric, acrocentric, telocentric chromosomes होते हैं, ये ठीक है, लेकिन उसने आर्म रेशो नहीं पढ़ाया। लेकिन आप देखो 2019 के अंदर आर्म रेशो पर क्वेश्चन है, इसका मतलब क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर पढ़ते टाइम हमें क्रोमोसोम्स की आर्म रेशो के बारे में भी जानकारी लेकर जानी है। इवन मैं आपको क्लियर कर देता हूं बच्चे की लैम्ब्रश क्रोमोसोम जो कि स्पेशल टाइप ऑफ क्रोमोसोम है उस पर भी पूछा गया है क्वेश्चन एक बार, लैम्ब्रश क्रोमोसोम्स पर भी, लेकिन वो एक ही बार हुआ है, एक ही बार हुआ है। तो अब हम कह दें कि भाई एनसीईआरटी में तो है नहीं, तो मैं वही कहता हूं कि most of the question NCERT से ही आते हैं। इक्का दुक्का क्वेश्चन अभी तक हुआ है ऐसा कि जो बाहर से आ गया हो, लेकिन फिर जो बाहर से आता है ना वो सबके लिए बाहर से होता है। फिर ये नहीं होता कि सिर्फ वो आपके लिए बाहर से है, फिर वो सबके लिए ही बाहर से होता है। बाहर से है मतलब सबके लिए बाहर से, और ऐसा सिर्फ दो ही बार हुआ है अभी तक। आगे बढ़ते हैं, 16 से लेकर 21 तक की बात कर रहा हूं।
आगे बढ़ते हैं तो समरी वाले पोर्शन से भी क्वेश्चन नहीं है, लेकिन मिक्स अगर क्वेश्चंस की बात करें हम तो बहुत मैक्सिमम बहुत सारे क्वेश्चन आपको मिलेंगे। 2016 में क्वेश्चन आया जिसमें माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, न्यूक्लियस और लाइसोसोम चारों के बारे में जानकारी अगर आपके पास होगी तभी आप क्वेश्चन कर पाओगे, तो मिक्स कैटेगरी में रखा जाएगा इस क्वेश्चन को। 2019 में क्वेश्चन आया mitochondria, lysosome, chloroplast, vacuole, lysosome, vacuole, nuclear envelope और माइटोकॉन्ड्रिया, मल्टीपल स्ट्रक्चर्स के बारे में पूछा गया है, तो इसका मतलब ये भी मिक्स कैटेगरी के अंदर ही आएगा। वहीं मल्टीपल स्टेटमेंट्स बेस्ड क्वेश्चन था जिसमें मैच्योर सीव ट्यूब एलिमेंट्स की बात करी गई, साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनेल में न्यूक्लियस के गायब होने की, माइक्रोबॉडीज के बारे में पूछा गया, पेरीन्यूक्लियर स्पेस पूछा गया, न्यूक्लियर पोर पूछे गए। इसका मतलब मल्टीपल स्ट्रक्चर्स पर मल्टीपल स्टेटमेंट्स बनी है और ये भी मिक्स कैटेगरी में आएगा 2019 में। ऐसे आप देखो मैच द कॉलम आया 2021 के अंदर, और 2021 के अंदर जो मैच द कॉलम आया वो cristae, mitochondria, thylakoid, chloroplast, centromere, cytoskeleton के अंदर जो सेंट्रोमियर हम क्रोमोसोम का जो सेंट्रोमियर हम पढ़ते हैं वहां से क्वेश्चन आया, और सिस्टर्नी, सिस्टर्नी से क्वेश्चन है जो कि ईआर और गोल्जी बॉडी में हमें मिलता है। इसका मतलब मल्टीपल स्ट्रक्चर्स को मिक्स करके क्वेश्चन बनाया गया, मिक्स कैटेगरी के अंदर ये क्वेश्चन आएगा। वहीं 2018 के अंदर क्वेश्चन है, देखो ये लैम्प ब्रश क्रोमोसोम पर, मैंने कहा ना इस पर क्रोमोसोम पर क्वेश्चन आ गया जिसमें एलोसोम, सब मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम और पॉलीटीनी पूछे गए हैं। और पॉलीटीनी और लैंप ब्रश क्रोमोसोम जो होते हैं वो बेसिकली जेनेटिक्स में डिस्कस कर लिए जाते हैं, इसलिए बच्चों को ज्यादा प्रॉब्लम आई नहीं है इसमें। तो आपको बताना है कि 2018 के अंदर, 2021 में, 2021 में, 2019 में, 2016 में मिक्स क्वेश्चंस भी बनाए गए हैं पूरी सेल के अंदर से। इसका मतलब हमें फंक्शंस याद करते टाइम कोई पर्टिकुलर एक ऑर्गेनेल पर फोकस नहीं करना, हमें सबको पढ़ के जाना है ताकि कोई प्रॉब्लम ना आए, और अगर मिक्स कैटेगरी का हमारे पास कोई क्वेश्चन हो भी तो हमें कोई दिक्कत ना आए। इसी सीक्वेंस में आगे बढ़ेंगे तो Cell Division वाला पोर्शन देखते हैं, तो इसके फर्स्ट पेज से कोई क्वेश्चन नहीं है, लेकिन जैसे हम जाते हैं Cell Cycle के इंट्रोडक्शन वाले पोर्शन इंटरफेस पे, तो इंटरफेस से देखो पूरा पेज भरा हुआ है आपके पास क्वेश्चंस के साथ, पूरा पेज फुल है। 2016 में क्वेश्चन है, इस पे G one S G two phase जो मैं बात कर रहा हूं, ये Cell Cycle के अंदर इंटरफेस की। 2019 में क्वेश्चन है, 16 में क्वेश्चन है, 20 में क्वेश्चन है, 21 में क्वेश्चन है, 21 में क्वेश्चन है, 21 में क्वेश्चन है, 20 में क्वेश्चन है, और हर तरह का क्वेश्चन है। ये और मजे की बात है, यहां क्रोमोसोम के नंबर के साथ न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन है, data based, single line single word correct question है, मल्टीपल ऑप्शन या मल्टीपल स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, इवेंट बेस्ड क्वेश्चन है कि कहां पर क्या होगा, किसको क्या बोलते हैं, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन और मैच द कॉलम है। मतलब जैसा क्वेश्चन बन सकता था वो हर तरह का क्वेश्चन उन्होंने यहां से बनाया है। इसका मतलब इंटरफेस वाला पोर्शन जो रहा है वो NEET के अंदर थोड़ा सा ज्यादा ही इंटरेस्टिंग पोर्शन रहा है। दो पोर्शन ऐसे हैं जो Cell Division के अंदर सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग है जो एग्जामिनर के लिए, जहां से क्वेश्चन पूछे गए हैं, एक तो इंटरफेस और दूसरा है बच्चे प्रोफेस वन ऑफ द मियोसिस।
अगला पेज जो है बच्चे, इसमें एम फेज जहां शुरू कर रहे हैं, प्रोफेज पढ़ रहे हैं, वहां से क्वेश्चन नहीं है, लेकिन मेटाफेज पर और एनाफेज पर क्वेश्चन 2017 में भी है, 20 में भी है, 16 में भी है। आप देखो, इसका मतलब मेटाफेज और एनाफेज पर क्वेश्चन है लेकिन प्रोफेज पर नहीं है। मींस प्रोफेज पढ़ के जाना इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि प्रोफेज पर क्वेश्चन नहीं बनाया अभी तक। आगे बढ़ेंगे तो टीलोफेज पे और साइटोकाइनेसिस पे क्वेश्चन नहीं है अभी तक। तो प्रोफेज, टीलोफेज और साइटोकाइनेसिस पर NEET पे क्वेश्चन 2016 से 21 तक नहीं है, लेकिन मेटाफेज और एनाफेज पर क्वेश्चन आ चुका है। वहीं अगर मियोसिस की बात करें तो मियोसिस के इंट्रोडक्शन से 2019 में मल्टीपल स्टेटमेंट, मतलब स्टेटमेंट देखकर पूछ लिया गया था कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट इनकरेक्ट है, तो स्टेटमेंट क्वेश्चन मियोसिस के इंट्रोडक्शन से बन चुका है। वहीं अगर हम बात करते हैं बच्चे मियोसिस वन में प्रोफेज वन की, तो आप देखिए लेप्टोटिन, जाइगोटिन, पेकाइटिन, डिप्लोटिन और डाइकाइनेसिस से पूरा पेज भरा हुआ है। मैंने कहा ना दो ही पोर्शन ऐसे हैं जहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चन Cell Division से आए हैं। आप देखिए 2016 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया, 2016 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया, तो 2018 में भी पूछा गया, 2021, 2020, 2020, 2020, 2019, 16, 18, 19, 20, 21, बस 17 छोड़ दो, बाकी हर साल क्वेश्चन है प्रोफेज वन से। इसका मतलब प्रोफेज वन एक ऐसा पोर्शन है एग्जामिनर के लिए जो हर साल उससे वो क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। और मजे की बात है, मैच द कॉलम पूछे गए हैं, इवेंट आपसे पूछा गया है, आपसे सिंगल करेक्ट ऑप्शन भी पूछा गया है, आपसे स्टेटमेंट्स भी पूछी गई हैं। मतलब जिस टाइप का क्वेश्चन बन सकता था उन्होंने बनाने की कोशिश करी है प्रोफेज वन से, लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पेकाइटिन, डिप्लोटिन, डाइकाइनेसिस, हर जगह से। तो ध्यान रहे कि इस पोर्शन को भी बहुत अच्छे से तैयार करके जाना है क्योंकि NEET में ये लगभग हर साल पूछा जा रहा है। तो ये पोर्शन तो मुझे पता ही होना चाहिए ताकि मैं एग्जाम के अंदर जब बैठूं तो क्वेश्चन यूं सटाक से मैं फोर कर दूं, प्लस फोर मेरा नंबर हो जाए और मैं जल्दी से मेडिकल कॉलेज के और नजदीक चला जाऊं। ऐसे अगर हम बात करते हैं एनाफेज वन और टीलोफेज वन और मेटाफेज वन की, तो उससे क्वेश्चन नहीं है, लेकिन मियोसिस सेकंड से क्वेश्चन है। एनाफेज सेकंड के दो हज़ार इक्कीस के अंदर मियोसिस सेकंड से क्वेश्चन है जिसमें option metaphase one, metaphase two, anaphase two, telophase two ये सब दिए गए हैं। इसका मतलब मियोसिस सेकंड से क्वेश्चन पूछ लिया गया है एक बार। और वहीं अगर हम बात करते हैं सिग्निफिकेंस ऑफ मियोसिस की, तो अभी तक कोई क्वेश्चन नहीं है इससे, समरी से कोई क्वेश्चन नहीं है। लेकिन अगर मिक्स की बात करते हो कि मिक्स के क्वेश्चन पूरे Cell Division को मिक्स करके कितने बार बनाया गया है, तो 2017 में क्वेश्चन मिक्स का आया था एक। अभी पीछे हम प्रोफेज वन के बारे में डिस्कस कर रहे थे, हमने कहा था कि प्रोफेज वन में 17 में क्वेश्चन नहीं है, 16 में है, 18 में है, 19 में है, 20 में है, 21 में है, लेकिन 17 में नहीं है। 17 में आया लेकिन Cell Division से मतलब मिक्स होकर क्वेश्चन आया था, जिसमें उन्होंने आपसे फ्लो चार्ट पूछा था कि भाई किसके बाद क्या क्या होता है। तो इवेंट्स का फ्लो चार्ट था कि भाई किसके बाद क्या हो रहा है, है ना, 2017 के अंदर। तो इवेंट्स बहुत अच्छे से तैयार होने चाहिए। 2020 में क्वेश्चन की करेक्ट सीक्वेंस पूछी गई है Cell Division की, वो हमें पता होना चाहिए। ऐसे match the column G one S G two और मेटाफेज के लिए आया 2020 में, मिक्स कैटेगरी है, इंटरफेज और एम फेज को मिक्स करके पूछा गया है। 2019 में भी सीक्वेंस पर है। तो आप बताइए कि मिक्स कैटेगरी में सबसे ज्यादा क्वेश्चन इवेंट की सीक्वेंस पर है। आप देखो 2020 और 2019 में लगातार दो साल सीक्वेंस आई है, एक साल एरो लगा दिया सीक्वेंस में, एक साल एरो नहीं लगाए, क्वेश्चन सेम ही है। ऐसे ही इन इन जो फेजेस के अंदर इवेंट्स हो रहे हैं उन इवेंट्स की सीक्वेंस और पूछ ली गई है। कब पूछी गई? 2017 में। तो 17 में पहले इवेंट्स की सीक्वेंस पूछी गई, 19 में फेजेस की सीक्वेंस पूछी गई, 20 में सेम क्वेश्चन आया, बस एरो हटा दिए गए, कोमा लगा दिए गए, है ना। और 20 के बाद फिर हम 20 में दोबारा देखें तो इन्हीं फेजेस को मैच द कॉलम भी क्वेश्चन हमसे बनाए गए हैं। तो इसका मतलब ये हो गया कि Cell Division वाला पोर्शन जो है, यहां से भी क्वेश्चन अच्छे खासे आते हैं बच्चे। और मैं बता रहा हूं ना, पिछले छह साल में सोलह से लेकर इक्कीस तक लगातार छह सालों के अंदर बावन क्वेश्चन cell Biology से आए हैं, बावन, फिफ्टी टू क्वेश्चन। इसका मतलब ये पोर्शन भी हमारे लिए बहुत अच्छा तैयार हो जाना हो जाना चाहिए और आसान भी है। सबसे मजे की बात यह है कि Cell Division का कुछ पोर्शन है जो बच्चों को दुखी करता है और Cell Structure में कुछ पोर्शन है जो दुखी करता है, अदरवाइज तो बहुत आसान पोर्शन है और इससे आने वाला क्वेश्चन मेरा प्लस फोर होगा ही होगा। और ये एक वीडियो हमारी बनी है Cell Division के लिए और Cell Structure के लिए। अब नेक्स्ट जो मैं लेके आऊंगा वो प्लांट फिजियोलॉजी का Postmortem होगा और नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ प्लांट फिजियोलॉजी को डिस्कस भी करूंगा। अब समझिए मेरी बात को कि आप इस टाइम पे ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस पर फोकस करिए बच्चे, क्वेश्चन प्रैक्टिस ज्यादा करिए ताकि आप डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चन ज्यादा करें तो आपके कॉन्सेप्ट के लिए दिमाग आपका खुले, और दिमाग खुलेगा ना तो एग्जाम हॉल में बैठते टाइम आपको और ज्यादा मजा आएगा क्वेश्चंस के साथ खेलने का, क्योंकि एंजॉयमेंट के साथ चलेंगे हम, बोरियत के साथ नहीं। दो चीजें होती हैं, एक तो बच्चा कहता है कि यार पढ़ना पड़ेगा, ये बोरियत वाली चीज। एक होता है यार पढ़ना ही तो है, चलो पढ़ते हैं, खत्म करते हैं। ये होता है थोड़ा सा अंदर से एनर्जेटिक बंदा होना। जैसे क्रिकेटर में हमेशा बच्चों से क्लास में बोलता हूँ कि क्रिकेटर अगर ये कह देना कि यार रोज मेरे से रन बनवाते हो तुम लोग, खुद भी बनाया करो, तो वो कभी खुद एक अच्छा क्रिकेटर नहीं बन सकता। और एक बॉलर हमेशा ये कह दे कि भाई मैं हमेशा बॉल फेंकता ही रहता हूँ, मैं तो फेंकता ही रहता हूँ, मेरे से रोज ही बॉल फेंकवाते हो, तो वो अच्छा बॉलर कैसे होगा। और एक सिंगर ये कह दे कि मेरे को रोज ही यार अच्छे अच्छे गाने गाने पड़ रहे हैं, तो वो अच्छा सिंगर कैसे बनेगा। तो एक स्टूडेंट अगर ये बोल दे कि मुझे रोज ही पढ़ना पड़ रहा है, तो फिर वो अच्छा स्टूडेंट कैसे होगा। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ पढ़ाई करिए फोकस पर, और फोकस जो है बच्चे वो हमेशा किताबों पर होना चाहिए, आपका क्वेश्चन प्रैक्टिस पर होना चाहिए, इधर उधर नहीं होना चाहिए। ये एज ऐसी होती है, इसमें बच्चा थोड़ा सा जल्दी से क्या हो जाता है कि इधर उधर डाइवर्ट हो जाता है और फिर लास्ट के टाइम पर उसको लगता है कि वो पेपर आ गया है ना, अब क्या करें, फिर वो भागता है इधर उधर। तो कहीं भागने की जरूरत नहीं है, रिलैक्स रहिए, एनर्जेटिक रहिए, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए और जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं अपने टीचर्स के साथ डिस्कस करिए, और मिल बांट के हम सब काम करेंगे और आपके लिए लगातार लगे हुए हैं और आप भी लगे हुए हैं। और सात मई वाला पेपर हम बहुत अच्छे से सॉल्व करेंगे और मेडिकल कॉलेज में जाएंगे। Best of luck.